हेलो दोस्तों, मेरा नाम Rahul और आपका हमारे YouTube channel में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो है DNA के कार्य, जो Board exam में बहुत बार पूछा जा चुका है, जो बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है DNA के कार्य। आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे DNA के कार्य और DNA का फुल फॉर्म क्या होता है। तो पहले देख लेते हैं कि DNA का फुल फॉर्म क्या होता है। DNA का फुल फॉर्म होता है D oxy deoxy ribo nucleic nucleic acid. ठीक है दोस्तों, ये होता है DNA का फुल फॉर्म। इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा, ये परीक्षा में एक दो नंबर का पूछ देता है। तो अब आगे बढ़ते हैं कि DNA के कार्य क्या होते हैं। तो पहला जो इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट जो कार्य होता है, DNA एक आनुवंशिक पदार्थ है, यानी ये पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ती है। इसका सबसे महत्वपूर्ण कार्य आनुवंशिक सूचनाओं को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में भेजना, यानी इसका जो महत्वपूर्ण कार्य होता है आनुवंशिक सूचना, मतलब जो माता पिता में कोई कोई जो लक्षण होता है वही उनके संतान में जाता है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में भेजता है ये। अगला देख लेते हैं। अगला है कि यह अप्रत्यक्ष रूप से कोशिका की सभी जैव क्रियाओं का नियमन करता है। यह अप्रत्यक्ष रूप से कोशिका की सभी जैव क्रियाओं का नियमन करता है। अगला इसका कार्य है कि DNA प्रोटीन संश्लेषण के लिए सभी प्रकार के आरएनए का संश्लेषण करता है। ठीक है दोस्तों, DNA प्रोटीन संश्लेषण के लिए सभी प्रकार के आरएनए का संश्लेषण करता है। एक आखिरी देख लेते हैं, DNA पर्याप्त रूप से स्थायी होता है तथा इसमें म्यूटेशन तथा आनुवंशिक परिवर्तनों की न्यूनतम संभावनाएं होती है। दोस्तों, मैंने आप लोगों को DNA के चार मोस्ट इम्पोर्टेंट कार्य बता दिए, इसे आप जरूर नोट कर लीजिएगा, Board exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस बार पूछ सकता है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारी ये छोटी सी वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं Board exam से रिलेटेड बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो बनाता हूँ। जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।